सो गाइस, थोड़ी देर पहले ही मैंने अभी अभी ये काटा है, पपीते का पत्ता है, इसके ऊपर था ये। और आप सोच रहे होंगे मैं ये क्यों ला रहा हूँ इसमें, तो गाइस ये पत्ते हैं वो सूख चुके हैं, अभी पीले हो गए हैं, तो इनको पेड़ से निकाल देते हैं और उसके बाद में इनको या तो जानवरों को खिला देंगे या फिर सुखा के चल जाएगा ये। सो, हम लोग क्या करेंगे, इसको यूज करेंगे आज अपनी वीडियो बनाने में। और आपको पता होगा, टॉपिक नहीं पता है तो मैं बता दूं कि इसमें आज हम लोग बनाने वाले हैं इससे Flute यानी कि बांसुरी। सो, उसमें बांस का यूज नहीं कर रहे हैं अपन लोग, बैम्बू का। सो, इसको बांसुरी बोल रहे हैं।
सो गाइस, जो ये ट्यूब है इसका इनर डायमीटर है वो है एक पॉइंट दो सेंटीमीटर का, और जो इसकी वॉल की थिकनेस है ना, जो दीवार है इसकी, इसकी थिकनेस है दो पॉइंट तीन एम एम यानी कि जीरो पॉइंट दो तीन सेंटीमीटर।
तो भाई सबसे पहले तो अब आपको ये ऐप डाउनलोड करनी है प्ले स्टोर से या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ से। तो इसको ओपन करके आपको इसके अंदर इनर डायमीटर लिख देना है। मेरा एक पॉइंट दो आया तो वो लिखूंगा, और वाल थिकनेस आई है जीरो पॉइंट दो तीन सेंटीमीटर तो वो लिख दिया मैंने। और अब कैलकुलेट के ऊपर क्लिक करते ही स्केच है वो स्केच के ऊपर क्लिक कर देना आपको। तो ये स्केच आया है, इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर अपने हिसाब से जो एप्लीकेशन में आएगा उसके हिसाब से आप बना लीजिएगा। तो अब इसकी जो लेंथ है वो अपने को forty seven point three six लिखनी है। आपने अगर नहीं देखा ध्यान से तो उस पिक्चर में आपने देखा होगा, नहीं देखा तो पीछे जाके पॉज करके देख लीजिएगा। और उसमें से मैंने ये वाइट पेज पड़ा है नीचे, इसके ऊपर सब कुछ नोट कर लिया है। तो ये जो मार्क दिख रहा है आपको ब्लैक वाला फर्स्ट मार्क है, वहाँ तक forty seven point three six centimetre हो जाएगा। तो यहाँ से हम लोग यूटिलिटी नाइफ से काट लेंगे। और यूटिलिटी नाइफ को यूज़ करते वक्त केयरफुल रहना क्योंकि ये बहुत शार्प होता है, आंगली वंगली कट जाएगी अगर। तो बड़े हों पास में तो काटना इससे, वरना उनसे कटवा लेना। तो जल्दी से काटता हूँ मैं इसको।
तो भाई ये सब कुछ ये कट चुकी है, ऊपर से साफ भी कर लिए मैंने। तो अब इसके अंदर होल निकालने हैं। तो सबसे पहले तो उस पिक्चर के हिसाब से इसके अंदर मार्किंग करते हैं। तो सबसे पहले मैं जल्दी से मार्किंग कर लेता हूँ होल को। Six point three two first hole है वो, और बाद में ten point zero six centimetre, बाद में ऐसे करते करते छः होल क्रिएट करने हैं अपने को नीचे से, और बाद में एक हवा के लिए एक सेंटीमीटर डायमीटर का ऊपर होल कर लेना है। तो सबसे पहले तो किसी भी तरफ से
सबसे पहला होल करना है, बाद में उस तरफ से लगातार ऊपर जाते हुए होल बनाते जाने हैं। तो सबसे पहले तो हम लोग ज़ीरो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर डायमीटर का होल करेंगे और सब उससे भी पहले मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले तो सारे होल को मार्क कर लेते हैं एक स्ट्रेट लाइन में।
तो गाइज मार्किंग हो गई है ख़त्म, ये है लास्ट वाली मार्क। और अब इनके अंदर होल छेद बनाने हैं। तो सबसे पहले तो मैं एक साइज के सारे छेद बना लेता हूँ, जिसके बाद ड्रिल बिट से हम उनको बड़ा कर देंगे। तो जल्दी से कर लेता हूँ इसको कंप्लीट।
तो इसकी इसका डायमीटर एक सेंटीमीटर होगा और इसका ज़ीरो पॉइंट सात सेंटीमीटर, इसका भी ज़ीरो पॉइंट सात, इसका भी ज़ीरो पॉइंट सात, इसका ज़ीरो पॉइंट छः, इसका ज़ीरो पॉइंट आठ और जिस इसका ज़ीरो पॉइंट छः। तो सबसे पहले तो फूंक मारने वाले को करेंगे सही। तो ये जो है ये बिट है पूरे एक सेंटीमीटर का, तो इससे हम लोग इसके अंदर होल बना लेंगे। बट पहले इसको बड़ा कर लेते हैं होल को अच्छे से, जिससे इसके अंदर ये फिट आ जाएगा। तो गाइस एक चीज़ हम लोग भूल गए, इसके एक तरफ हम लोगों को लगाना है कॉर्क, और वो कॉर्क हमारे पास है नहीं। तो हम लोग क्या करेंगे कि आटे के अंदर थोड़ा सा पानी मिला के उसकी एक बॉल बना लेंगे छोटी। तो अब इसको लंबा करके इसके अंदर डाल देंगे और अब इसको फिट कर देंगे इसके अंदर अच्छे से। तो हमने इसको डाल दिया इसके अंदर, आपको दिख रहा होगा ये थोड़ा सा। तो ये है एक कॉर्क की तरह काम करेगा, इससे ये हवा है वो इस तरफ नहीं जाएगी, सीधी इस तरफ जाएगी।
इसकी की है वो है ये जी थ्री।
तो
और अब इसको बना लिया है, सब कुछ हो गया है। तो मैं पहले बता दूं कि मेरे को बांसुरी बजानी नहीं आती है, तो हम लोग जस्ट चेक करें कि ये बजती है या नहीं। तो हम लोग इन छेद को ढक लेते हैं, इधर से फूंक मारते हैं तो बज रही है भाई। अब इनको खोल के देखेंगे कि कैसी आवाज़ आ रही है इसके अंदर।
तो भाई सारे नोट के अंदर अलग अलग आवाज़ आ रही है, आपको पता नहीं सुन रहा होगा नहीं सुन रहा होगा क्योंकि डिस्टेंस थोड़ी ज़्यादा है, माइक हम हमारे पास है नहीं। तो हम लोगों को बांसुरी बनानी थी, वो बन चुकी है। अगर वीडियो अच्छी लग गई है अब तो लाइक कर देना यार वीडियो को, और घर पर इसको ट्राई ज़रूर कर लेना। पपीते का पौधा हो ना जिसके घर पे, और जिसके घर पे नहीं हो तो आसपास में पूछ के अपने पड़ोसी से पूछ लेना, बगीचे में कोई तो उगा के रखेगा यार। तो वहाँ से इसका एक पत्ता लेके आ जाना लंबा वाला, और उससे बना लेना। और इस ऐप में आपको की है वो सेट कर देनी है। आपकी जो ये ये नली है ट्यूब, इसकी डिस्टेंस आपके पास अगर छोटी है तो इसके अंदर की लिखी हुई है, वहाँ से आप इसको जी अलग अलग की पर सेट कर लीजिए और आपकी बांसुरी, आपकी जो पाइप है उसकी लेंथ से सेट हो जाए उस की के ऊपर आप बांसुरी बनाइए, आपको रिजल्ट मिल जाएगा, आपकी बांसुरी बन जाएगी। तो thanks for watching guys, see you next time, और मिलते हैं आपको अगली वीडियो में। ये कैसी लगी है वीडियो कमेंट करके ज़रूर बता देना।